नमस्कार स्वागते आप सभी का हमारे बेहत खास कारेक्रम में मैं हूँ आपके साथ शेल जतियागी लखनाओ विजिट पे है सेहत और जिंदगी प्रोग्राम की पूरी टीम हकीम सहाब के आदेश अनुसार और लखनाओ में आज मैं मौजूद हूँ अपनी एक पेशेंट क घर पे जिनका नाम है भुपेंदर कॉर जी जो लखनाओ के लडी कलॉनी में रहती हैं और उनकी सेहत का राज जाने हम उनके घर पहुँचे हैं और कैसे रखती हैं वो खुद का ख्यार हकीम सहाब से कैसे जुड़ी कौन-कौन से नुस्के अपना रही हैं कितना वो खुद चाहिए का सबसे पहले हम जाना चाहेंगे अपनी उम्र हमें बताईये आपके घर में कौन-कौन है और क्या आप वरकिंग वोमें और हाउस-वाइप हैं मेरी उम्र 63 यर्स है मैं घर में का मब गरती हूं घर मेर गर मेरे पती मेरे एक बीता जो की यांपे है ठीक है तो सर क् यूनिकोर्न नीमें जॉब करते हैं आपको मैं परेशानी क्या थी और आप हकीम सहाब से तरह से जोड़ी किस तरह से जोड़ी मुझे परेशानी मुड़ो में दार्देशे शुरू ही, मैं हकीम साब से पहले टीवी में इनका प्रोग्राम देखा करती थी, उसके बाद यूट्यूब में पड़ा, एक्स्विरियंस भी लोगों के सुने, उससे फिर मैं इनके साथ जुड़ गई, जुड़ने के बाद मैं मैं इनसे गौंद सिया मंगाया, जो कि घुड़नों के दर्द हर दर्द में काम आने वाला था, मैंने उसको तीन-चार डिबे खाये हैं, उससे मुझे बहुत रिलीफ मिला, यह समाझ लीजे, इस समय मेरे पर 90% रिलीफ है, तो 90% आपको अराम मिला गौंद सिया के इस्तमा पहले आपने प्रोग्राम अच्छे से देखा, उसके बाद आपने प्रोग्राम में जो कॉलर्स होते हैं, उनके फीड़बैक सुने, फिर आपको लगा कि मुझे भी एक बार आजमाना चाहिए, फिर आपको भी 90% आराम मिल गया है, गुटनों के दर्द में, ठीक है, आपन अच्छे से जुड़ने से पहले और क्या कुछ ट्रीटमेंट अपनाए हुए हैं, वो सब अलो पैथी थे, अराम नहीं मिल पाया, अराम भी नहीं मिला दर्द के लिए, बल्कि मेरी किड्नी में प्रॉबलम मागी थी, तो उसका तो ट्रीटमेंट चलता ही है, लेकिन अपनाया था, दो उसे भी घुटने के दर्द में अलिफ मिला, गौंसी अस्तमाल के उनोंने, अच्या, उनकी उमर कितनी है, उनकी उमर है 33 अच्या, अराम है, हाँ जी, ठीक है, हकीम साब से जुड़के कैसा लगता है माम, बहुत बढ़िया, और हकीम साब के प्रोग्राम सेवा करना, जो बहुत एक अच्छी चीज है, तो आधा जब वो मीठा मीठा बोलते हैं, तो आधा रोक तो तभी दूर हो जाता है, और आधा तो दवा उनकी बहुत अच्छी है, उससे सब रिलीफ मिलता है, जी, जी, तो लगनाव क्लेनेक से ही, आप सारी दवाईयं मंग वाले थे, ठीक है, आपके जरीए चलिए आपके बेटे तो दवाई खा रहे हैं, तो इनके अलावा भी आपने और लोगों तक हकीम सहाब की दवाईयां उसके बताएं हैं, कि अगर आपको ये परिशानी है, तो आप भी ये अपना सकते हैं, हाँ, मैं जो मुझे कोई अच्छा वो महिला हैं, जिन्होंने ऑपरेशन भी करा लिया है, और जो पुरुष उन्होंने भी ऑपरेशन भी करा लिया है, अराम नहीं मिल पा रहा है, या फिर अभी तक दवाईयां खा रही हैं, पैरों को लेके, युनानी या फिर घरेलुन उसको से अलग, तो आप उ महिलाओं को, उन पुर्षों को क्या संदेश देना चाहेंगे, मैं उनको यही संदेश देना चाहूंगी, कि आप भी एक बार सुलेमान साब से मिली के साथ जुडिये, और उनकी गुण सिया से लाव उटाईये, 100% लाव मिलेगा, अच्छा, बहुत जरूरी सवाल करना चा बहुत जाद ही लेकि चलते हैं दर्द होता था, ऐसा दर्द तो नहीं होता था कि आप बार्दाश ना कर रही हो नहीं ऐस तो नहीं हूँ अब डिया इनी अच्छा, कितने वक्त पुराना दर्द ही है अभी शुरूए था थोड़े पहला ही अच्छा, आपने तुरंद फि आपने बिनादेरी किये, ट्रीटमेंट शुरू कर दिया, ठीक है, हकीम सहाब के लिए कुछ कहना चाहती है, कभी अगर आपकी बात वैसे हमने करा दिया उनसे, तो इस इंटरव्यू के जरीया आप अपने मन की बात कह सकती है, कोई अगर मन में बात हो, कुछ कहना चाहती हू वो आपका इंटरव्यू देखेंगे, जब हम दिल्ली आपका इंटरव्यू लेके जाएंगे, हकीम सहाब को, मैं यही दूआ ही दूँगी, कि उपर वाला हमेशा सलाम मत रखे, जो वो हर एकी सेवा कर सके, जी, अच्छा, ठीक है, बेटे को आराम मिला, ठीक है, सबसे पह यही दूआ है, मैं यही दूआ है, सबस्क्राइब कर देखे हैं, बेराम मेन मद्धों में दर्द था तो उसके घुटनों में थोड़ा बट वा जो उखे हैं, जैसे बोला है मैं आपका एंग देखो तो उसने खाया तो उनको रिलीफ मिल के बादा है, मैं यही दूते है, अच्छा यह उनका अपना experience रहा या पर उन्होंने भी हकीम सहब की programs देखे थे नहीं experience रहा अच्छा experience रहा ठीक है तो मैं बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपने घर हमें बुलाया अपना वक्त हमें दिया और आप ऐसे ही सियत मंद रहें स्वस्त रहें इसी कामना के साथ मैं बहुत शुक्री आपका तो दर्श का आप सभी ने सुना भी भुपिंदर को और जी को जिनोंने बताया कि उन्हें मौंडों में दर्द था यानि कि घुटनों में दर्द की शिकायत रही हकीम साहब से जुड़ी और अभी उनको 90% आराम मिल गया है वो कैसे मिला है गौंद सिया का इस्तमाल करके वो भी स्तमाल करती है उनके बेटे भी इस्तमाल करते हैं बेटे के अम्रे 18 साल है तो उनको भी आराम मिला है ऐसे ही आप लोगों को भी अराम मिल सकता है लेकिन उसके लिए आपको जागरोख होना होगा विश्वास भरोसा रखना होगा तब ही आप एक सही ट्रीट्मेंट को फॉलो कर सकते हैं तो आज के इस खास कारेकरम में बस इतना ही अब मुझे भी दीजी इजाज़त नमस्कार